Hello students, welcome to my YouTube channel Special Academy. आप सभी का हमारे इस चैनल पर स्वागत है। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि हम HPSSC के क्वेश्चन पेपर यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं और स्टूडेंट्स आज का जो ये पेपर है वो भी HPSSC का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पेपर है। तो स्टूडेंट्स हम जो जीके सेक्शन लेके आए हैं वो है हिमाचल का जीके। हम हिमाचल का जीके जो है तो आज डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं हमारा आज का पहला प्रश्न। तो स्टूडेंट्स हमारा आज का पहला प्रश्न है, और स्टूडेंट्स वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो मिलती रहे। तो स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं हमारा आज का पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश निम्न के मध्य घिरा हुआ है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है ये और हमें पता होना चाहिए कि हिमाचल जो है तो किसके मध्य घिरा हुआ है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के उत्तर में कौन सा राज्य स्थित है? तो स्टूडेंट्स ये भी बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है और आप मुझे ये कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि हमारे हिमाचल प्रदेश के जो उत्तर में है वो कौन सा राज्य यहाँ पर स्थित है। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए कि उत्तर में कौन सा राज्य स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा जम्मू और कश्मीर। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पर ए है वो सही हो जाएगा। और स्टूडेंट्स बात करें अगर उत्तर पूर्व की, तो उत्तर पूर्व में तिब्बत है और दक्षिण पूर्व में जो है तो उत्तराखंड और दक्षिण में हरियाणा है और पश्चिम में पंजाब से घिरा हुआ ये राज्य है। अगर इसकी ऊंचाई की बात करें तो ऊंचाई है इसकी 350 मीटर से 7000 मीटर तक। और स्टूडेंट्स इसकी जो सामान्य ऊंचाई है वो पश्चिम से पूर्व की ओर बढ़ती है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, धौलाधर और पीर पंजाल मशहूर पर्वत श्रेणियां जो पाई जाती हैं, तो ये जो पर्वत श्रेणियां हैं वो कहाँ पाई जाती हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा मध्य पर्वत में। और स्टूडेंट्स आपको मैं बता दूं जो मध्य पर्वत है इसको हम आंतरिक हिमालय या इनर हिमालय भी कहते हैं। आंतरिक हिमालय या इनर हिमालयाज भी इसको कह सकते हैं। और इसकी जो ऊंचाई है वो पंद्रह सौ पंद्रह सौ मीटर से पैंतालीस सौ मीटर है, पैंतालीस सौ मीटर है। और अगर हम बात करें शिवालिक हिमालय की, तो इसकी जो ऊंचाई है वो है 350 मीटर से 1500 मीटर और 1500 मीटर से 4500 मीटर जो है तो आंतरिक हिमालय जिसको हम मध्य पर्वत भी कहते हैं इसकी ऊंचाई है। और स्टूडेंट्स अगर बात करें हम आंतरिक हिमालय की, तो आंतरिक हिमालय की जो मुख्य श्रेणियां हैं वो हैं धौलाधर और पीर पंजाल। और स्टूडेंट्स जो धौलाधर श्रेणी है इसको हम श्वेत चोटी और मौलाक पर्वत भी कहते हैं, श्वेत चोटी और मौलाक पर्वत। और बात करें अब अगर हम शिवालिक हिमालयाज़ की, तो शिवालिक हिमालयाज़ को हम मैनाक पर्वत बोलते हैं, मैनाक पर्वत। और जो हमारा आंतरिक हिमालय है इसको हम मौलाक पर्वत, मैनाक अलग है और मौलाक अलग है। तो बढ़ते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिवालसर झील हिमाचल प्रदेश के निम्न किस जिले में अवस्थित है? तो बहुत ही ये प्यारा क्वेश्चन है और बार बार पेपर में पूछा जाता है और आप मुझे इसका आंसर जो है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो इसका मैं आपको सही आंसर बता दूं तो वो है मंडी। अगर बात करें मंडी की तो मंडी में बहुत सी झीलें पाई जाती हैं, जैसे कुमारवाहा, रिवालसर, कुंतभ्योग, कालासर, सुखसर और पंडोह, परासर। ये क्या हैं? ये सब मंडी की झीलें हैं। और स्टूडेंट्स ये जो एक एक रिवालसर झील है, रिवालसर जो कि कहाँ पर है, ये है मंडी में, रिवालसर मंडी में है। और एक है, एक और झील है, होती है सरवालसर, ये रिवालसर झील है और एक झील है सरवालसर झील, ये कुल्लू में है, सरवालसर कुल्लू में है और जो रिवालसर है वो मंडी में है। अगर बात करें रिवालसर की तो इसे सात टापुओं की झील भी कहा जाता है। कितने टापुओं की झील कहा जाता है? तो सात टापुओं की झील कहा जाता है। और इसे जो है तो पद्माकन भी कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है कमल को धारण करने वाला। और स्टूडेंट्स ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर पद्म संभव की जो आत्मा है वो यहाँ पर वास करती है। और स्टूडेंट्स ये जो झील है वो नागपंथ और नाग पूजा से भी ये संबंधित है। और इस झील का जो पानी होता है वो रिवालसर से नागचला, जो रिवालसर है रिवालसर से नागचला तक भूमि के नीचे बहता है और मंडी से ये 10 किलोमीटर दूर है। कितने किलोमीटर दूर है? तो 10 किलोमीटर दूर है। और स्टूडेंट्स एक और ख़ास बात है इस रिवालसर झील की कि यहाँ पर तीन धर्मों के मंदिर पाए जाते हैं। कितने धर्मों के मंदिर पाए जाते हैं? तो तीन धर्मों के मंदिर पाए जाते हैं, हिंदू, बौद्ध और सिख। तो स्टूडेंट्स ये थी थोड़ी सी जानकारी रिवालसर झील के बारे में। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और स्टूडेंट्स अगर आपको हमारा ये यहाँ पर पेपर अच्छा लग रहा है, हमारी वीडियो अच्छी लग रही है, तो हमारे जो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतलुज नदी का ऋग्वैदिक नाम क्या है? सतलुज नदी का ऋग्वैदिक नाम क्या है? तो इसका जो वैदिक नाम है वो है सतुद्री। सतुद्री इसका वैदिक नाम है। और अगर बात करें इसके संस्कृत नाम की तो संस्कृत नाम है इसका सुतुद्र। और स्टूडेंट्स एक और फैक्ट है इसका कि सतलुज नदी को हम लाल नदी भी कहते हैं। कैसी नदी कहते हैं? तो लाल नदी कहते हैं इसको। और स्टूडेंट्स अगर बात करें हम ब्यास की तो ब्यास का वैदिक नाम है अर्जिकिया और इसका संस्कृत नाम है विपासा। और एक और ऑप्शन दिया है यहाँ पर सरवारी नदी। तो सरवारी जो नदी है वो कुल्लू में कुल्लू में ये बहती है। सरवारी जो नदी है वो कुल्लू में बहती है ब्यास, पार्वती और तीर्थन के साथ। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
बिलासपुर का हिमाचल प्रदेश में विलय किया गया था, तो इसका विलय कब किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर है वो है एक जुलाई उन्नीस सौ चौवन को। एक जुलाई उन्नीस सौ चौवन को बिलासपुर का हिमाचल प्रदेश में विलय किया गया था। अगर बात करें हम बिलासपुर की, तो बिलासपुर का जो पुराना नाम है वो है कहलूर, और इस रियासत का जो राजा था वो था वीरचंद, जो बुंदेलखंड के राजपूत परिवार से संबंधित था। और ये क्वेश्चन जो है तो बहुत बार पेपर में पूछा भी जाता है कि जो बिलासपुर के राजा थे कहलूरी राजा, वो कौन सी रियासत के, कहाँ के वो रहने वाले थे? तो बुंदेलखंड, बुंदेलखंड के राजपूत परिवार से वो संबंधित थे। और स्टूडेंट्स से एक और क्वेश्चन आता है खड़गचंद, जो खड़गचंद है वो उसके शासनकाल के बारे में क्वेश्चन आता है। तो खड़गचंद का जो शासनकाल है उसको बहुत बुरा समय कहा गया है। और एक और क्वेश्चन है, एक और यहाँ पर राजा है हीराचंद। हीराचंद के जो हीराचंद का जो शासनकाल है उसको स्वर्ण युग की संज्ञा दी गई है, स्वर्ण युग की उसको संज्ञा दी गई है। और आनंद चंद, एक और राजा है आनंद चंद, उसका जो पीरियड है, शासनकाल का जो पीरियड है वो है 1928 से, सॉरी 1928 से 1948 तक, 1948 तक, 1948 तक उसका शासनकाल है। किसका? आनंद चंद का। और बिलासपुर को 15 अगस्त 1948 को पार्ट सी स्टेट बनाया गया था। और स्टूडेंट्स 12 अक्टूबर 1948 को पार्ट सी का जो मुख्य आयुक्त होता है वो कौन चुना गया था? तो राजा आनंद चंद को मुख्य आयुक्त चुना गया था पार्ट सी स्टेट का। और स्टूडेंट्स जो कि वह कब तक रहे थे? तो 1 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास तक रहे थे। बने कब थे? 1948 में बने थे। और कब तक रहे थे? तो उन्नीस सौ उनचास तक वो रहे थे। और दूसरे कौन बने थे? दूसरे मुख्य आयुक्त तो श्रीचंद छाबड़ा। श्रीचंद छाबड़ा आप नोट कर लीजिएगा, श्रीचंद छाबड़ा जो हैं वो राज्य के दूसरे मुख्य आयुक्त बने थे। और स्टूडेंट्स 1 जुलाई उन्नीस सौ चौवन को बिलासपुर को जो है तो हिमाचल का एक नया जिला बना दिया गया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नरसिंह टिब्बा हिमाचल प्रदेश के निम्न किस जिले में मौजूद है? तो स्टूडेंट्स इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा चंबा। चंबा, चंबा इसका सही आंसर हो जाएगा। नरसिंह टिब्बा जो है तो कहाँ है? वो है चंबा में। और अगर बात करें और इसकी पहाड़ी चोटियों की चंबा की, तो गौरी देवी का टिब्बा भी यहीं पर है। गौरी देवी का टिब्बा भी यहीं पर है। और जैसे तामसर, पीर पंजाल, फिर कैलाश, बाराकांदा, ये सब कहाँ पर है? तो चंबा में ये सब हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगर आपको और जानकारी हो, जैसे हम स्टेट के बारे में यहाँ पर आ ही जाता है, कोई ना कोई जिला यहाँ पर आ जाता है। अगर आपको किसी भी ज़िले की कोई अन्य जानकारी है, कुछ अदर फैक्ट आपको पता है, तो आप कमेंट, कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, जिससे कि और स्टूडेंट्स की भी मदद हो सके। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रावी नदी का उद्गम हुआ है, तो रावी नदी का उद्गम कहाँ से हुआ है?
कहाँ है इसका उद्गम स्थल? तो वो है बड़ा भंगाल से, कांगड़ा के बड़ा भंगाल से ये निकलती है और रावी नदी पीर पंजाल को धौलाधार से अलग करती है। जो पीर पंजाल है उसको ये धौलाधार से अलग करती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो द्रात्री दर्रा है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में अवस्थित है? द्रात्री दर्रा जो है तो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में अवस्थित है? तो वो है चंबा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। स्पीति घाटी का अंतिम ग्राम क्या है? स्पीति घाटी का अंतिम ग्राम क्या है? तो वो है लोसर। लोसर इसका अंतिम गांव है और ऊंचाई पर ये बसा हुआ है। तो स्टूडेंट्स, आज हम दस क्वेश्चन ही डिस्कस करेंगे और ये जो थे तो नॉर्मल जीके थी हमारी, नॉर्मल जीके थी हिमाचल की। और आगे जो क्वेश्चन है हिमाचल के, ये हिस्ट्री के क्वेश्चन है, जो हिमाचल का इतिहास है वो उससे संबंधित है, तो इसको हम कल डिस्कस करेंगे। और स्टूडेंट्स, आपको वीडियो कैसी लगी है तो ये ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज के लिए बस आज की हमारी इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.